गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स तोडे वी आर गोइंग टू वन एक्टिविटी आज मैं आपको बताऊंगी कि जो एक्टिविटी वीक हमारा सेकेंड नवेंबर से सिक्स नवेंबर तक है उसमें आपको कौन सी एक्टिविटी सेंड करनी है ठीक है? मैं आपको एक्टिविटी भी बताऊंगी कौन सी सेंड करनी है और आप्षेंज भी दूँगी कि आपने किस पे वो एक्टिविटी बनानी है देखो आपने एक्टिविटी वीक में क्या करना है? यू विल मेक आ वीडियो ओन शो एंड टैल शो एंटल किया हुए हमने उसमें आप एक वीडियो बनाओगे किसी भी टॉपिक पे on any topic but I have given you four topics इनमें से ही आप एक टॉपिक उठाओगे और साथ में आप वो वीडियो में object भी शो करोगे I have written also it is compulsory to show the object in video वीडियो में जो भी object आप ले रहे हो वो दिखाना compulsory है ठीक है जो भी object आप ले रहे हो वीडियो में वो object दिखाना compulsory है You can take a wall clock like I have made a wall clock ये wall clock बनाई है मैंने आप अपनी wall से उतार के भी इसे ले सकते हो ठीक है और आप ऐसे बना भी सकते हो अपनी वीडियो के अंदर ये clock खुद से बना के आप वो भी दिखा सकते हो और you can take it from your wall also Your favorite toy आप किसी ना किसी toy से खेलते होगे जो आपका favorite हो आप उसको भी ले सकते हो ठीक है थर्ड चेर एनी चेर कोई भी छोटी चेर है या बड़ी है आपके पास आप वो चेर ले सकते हो वीडियो में और आप उसको Show and Tell में बता सकते हो उसके बारे में ठीक है Last is Geometry Box तो ये हैं आपके 4 topics फेवरेट toy में आप कोई भी toy ले सकते हो ये हैं आपके 4 topics और इनी 4 topics में से किसी एक topic पे आप वीडियो बनाओगे Show and Tell के लिए और उसको वीडियो को स्कूल के नामबर पे तिल नमेंबर 6 6 नमेंबर से पहले पहले सेंड करोगे ठीक है इन 4 topics में से कोई एक topic लेके उसके बारे में बोलोगे और आप स्कूल के नमबर पे नमेंबर 6 नमेंबर तक सेंड करोगे अब मैं आपको एक revision points बता देती हूं जिससे आपको revise हो जाएगा कि आपने कौन-कौन से points बोलने है हम बोलेंगे 6 points 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 points वीडियो में बोले जाएंगे first point जो होगा वो आप object का नेम बोलोगे जैसे मैंने लिया clock तो ये मैं क्या बोलूँगी the object in the video is wall clock या फिर clock ठीक है तो आप भी क्या करोगे सबसे पहले object का नेम बोलोगे फिर आपके हाथ में जो object है उसको हाथ में ही रखोगे उसको वीडियो में दिखाओगे और बोलोगे color of the object जैसे हम इस pen को लिते हैं show and tell के लिए the object is pen the name of the object is pen color it is blue in color it is blue in color shape it is cylindrical in shape इसकी जो shape है ना यासी long and tube like shape है tube जैसी है ना यह pipe जैसी है तो यह होती है cylindrical material used to make it यह कौन से material से बना है it is made of plastic who use it इसको use कौन करता है pen को आप तो use नहीं करते तो आप क्या बोलोगे my teacher use it what is the use of the object use किसलिए किया जाता है यह object video वाला जो भी object होगा उसको किसलिए use करते है it is used to write अब हम वीडियो में pen के बारे में बोल रहे हैं तो हम बोलेंगे it is used to write on the paper ठीक है ऐसे ही मैंने pen का example देके बोला है आप इस four topics में से एक topic उठाओगे उस पे video बनाओगे in points पे in points को use करके और 6th of November तक send करोगे that's all for today we'll see you in the after this take care bye